इस लेक्चर में STARS Project के बारे में डिस्कस करेंगे। ये रिसेंटली न्यूज में है, इसका रिव्यू किया गया। ये वर्ल्ड बैंक एडिट प्रोजेक्ट है। वर्ल्ड बैंक देखो इसमें फाइनेंशियल असिस्टेंस देता है, वित्तीय सहायता प्रोवाइड करता है हमारी गवर्नमेंट को, सरकार को। ये क्या है स्टार्स? इसका मतलब है strengthening teaching learning and results for states programme. इसमें देखो टीचर की लर्निंग भी प्रमोट की जाती है, यानी कि टीचर स्टूडेंट्स को कैसे पढ़ाएँगे ताकि स्टूडेंट्स की जो कॉग्निटिव स्किल्स है वो बढ़े, लैंग्वेज की स्किल्स बढ़े और उसकी अच्छी आउटकम निकले, रिजल्ट अच्छा आए उसका। स्टार्स देखो एक न्यू सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड का मतलब होता है कि इसमें सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट दोनों मिलके एक्सपेंडिचर जितना भी खर्चा आता है दोनों पैसा लगाती हैं और दोनों इसे इंप्लीमेंट करती हैं। एक होता है सेंट्रली सेक्टर स्कीम जिसमें सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट पैसा लगाती है और यही इंप्लीमेंट करती है। तो ये कैसी है? सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम, यानी कि दोनों गवर्नमेंट पैसा लगाती हैं और सेंट्रल गवर्नमेंट के मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के under department of school education and literacy है, उस डिपार्टमेंट का काम है इसको इंप्लीमेंट करना, लागू करना। ये प्रोजेक्ट में क्वालिटी और गवर्नमेंट स्कूल एजुकेशन की बढ़ाई जाएगी सिक्स इंडियन स्टेट्स में। अभी ये सिर्फ छह स्टेट में लागू किया जा रहा है और अभी चल रहा है, अभी तो रिसेंटली रिव्यू किया है, पहले ही लॉन्च कर चुके हैं इसको। छह स्टेट कौन कौन से हैं जिनमें ये लागू किया जा रहा है? हिमाचल प्रदेश, केरल, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा और राजस्थान। इसमें लगभग 250 मिलियन स्टूडेंट्स हैं, एक मिलियन में 10 लाख होता है तो लगभग 25 करोड़ स्टूडेंट्स हैं जो 6 से लेकर 17 की एज के बीच में हैं, जिनको फायदा होगा इससे। लगभग 1.5 मिलियन स्कूल्स हैं, लगभग 1.5 करोड़ स्कूल हैं जिनमें इतने बच्चे हैं और जिनको फायदा होगा। तो ये जो बच्चे हैं इनमें लगभग 10 मिलियन टीचर्स हैं, यानी कि 1 करोड़ के लगभग टीचर हैं जो इसमें जिनको बेनिफिट होगा। लर्निंग आउटकम इनकी बढ़ेगी, स्टूडेंट्स की भी और टीचर्स की भी। इसमें कौन-कौन से रिफॉर्म इनिशिएटिव लिए गए हैं इस प्रोजेक्ट के अंदर? देखो इसमें क्या है, एजुकेशन सर्विसेज को कैसे डिलीवर किया जाए इस पे फोकस किया जाता है स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और सब डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। इसमें जो डिमांड है स्टेक होल्डर्स की, जैसे पेरेंट्स की डिमांड है कि भाई साहब टीचर्स की अकाउंटेबिलिटी को ज़्यादा बढ़ाया जाए और हमारे बच्चों की जो लर्निंग आउट, लर्निंग आउटकम है उसकी क्वालिटी को इंप्रूव किया जाए, तो इस पे फोकस किया जाता है। ये सारी डिमांड एड्रेस की जाती है। स्पेशल अटेंशन उन स्टूडेंट्स पे, उन छात्रों पे दिया जाता है जो वनरेबल सेक्शन से आते हैं, जो पुअर पीपल के घर से आते हैं या पुअर फैमिलीज के फैमिली से आते हैं, उन पे ज़्यादा फोकस किया जाता है। यानी कि टीचर्स भी सेंट्रल है इसमें और बेटर लर्निंग आउटकम भी सेंट्रल है, यानी कि टीचर सेंट्रल इसलिए ताकि बेटर लर्निंग आउटकम दी जाए स्टूडेंट्स की। इसमें देखो ज़्यादा इन्वेस्ट किया जाता है इंडिया के ह्यूमन कैपिटल नीड्स को डेवलप करने के लिए। इसमें फाउंडेशनल जो लर्निंग है चिल्ड्रन की, जैसे क्लास एक से लेकर तीसरी क्लास तक, इन पे ज़्यादा फोकस दिया जाता है और बच्चे को इस तरह से प्रिपेयर किया जाता है ताकि उसकी कॉग्निटिव क्वालिटी इंप्रूव हो सके, यानी कि सोचने समझने की जो क्वालिटी है वो, सोशल बिहेवियर यानी कि सोसाइटी के प्रति उसका कैसा व्यवहार हो, किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन भेदभाव ना करे, सबको एक साथ इक्वलिटी प्रोवाइड करे, ऐसा बिहेवियर कुछ डेवलप करना, बड़ों का रिस्पेक्ट करना, लैंग्वेज स्किल्स प्रोवाइड करना, इस पे ध्यान दिया जाता है।
इसमें कुछ यूनिक कंपोनेंट है इस प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट करने के लिए गवर्नमेंट ने चला रखे हैं। जैसे एक है C E R C, contingency emergency response component. ये नेशनल कंपोनेंट है एक। इसमें क्या है, जो भी नेचुरल या मैन मेड या हेल्थ डिजास्टर आते हैं उसके रिस्पॉन्स में टीचर स्टूडेंट्स कैसे काम करें, ये उन्हें स्किल्स प्रोवाइड की जाती है। जैसे मान लो भाई साहब भूकंप आ जाए, या जैसे ये भी एक डिजास्टर है जो हेल्थ डिजास्टर बोल सकते हो, कोरोना वायरस। कोरोना वायरस के टाइम में बहुत सारे बच्चे हैं जो रिमोट एरियाज में, दूर दराज के जो इलाके हैं, पहाड़ी इलाके जहाँ पे स्कूल बंद हैं अभी तक, भाई साहब प्लेन एरिया या सिटी एरिया उनमें भी स्कूल बंद हैं बहुत सारी जगह पे। तो स्कूल होने की, बंद होने की वजह से जो बच्चों की लर्निंग आउटकम लॉस हुई है, ख़त्म हो गई है, तो इस टाइम पे कैसे गवर्नमेंट रिस्पॉन्ड करेगी, इस सिचुएशन को कैसे हैंडल करेगी, तो ये उसमें सहायता करता है एक कंपोनेंट। यानी कि इस टाइम में उनको एडिक्वेट फैसिलिटी प्रोवाइड करना कैसे, किस तरीके से, ताकि दोबारा से इन रिकैटेगराइजेशन की जा सके फाइनेंस का, कि जो ये फैसिलिटी डिजास्टर के टाइम पे प्रोवाइड की जा सके जिन बच्चों के पास उपलब्ध नहीं है। जैसे मान लो भाई साहब कोरोना वायरस आया, बहुत से बच्चों के पास मोबाइल नहीं है, लैपटॉप नहीं है, तो वो कहाँ से पढ़ें। तो इन जो ये परेशानियाँ हैं, ये प्रॉब्लम है, चैलेंजेस हैं, इनको कैसे एड्रेस किया जाए, ये ध्यान में रखा जाएगा। नेक्स्ट है परख, एक कंपोनेंट है इसमें, मेजर कंपोनेंट है, इसका मतलब है performance assessment, review and analysis of knowledge for holistic development. ये नेशनल असेसमेंट सेंटर का ही एक तरह से पार्ट है। इसमें जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 लागू की गई थी उसमें भी ये इंक्लूड किया गया था। इसमें देखो स्टूडेंट की असेसमेंट के लिए कुछ नॉर्म सेट किए जाते हैं, मतलब जो छात्र है उसके मूल्यांकन के लिए, असेसमेंट मतलब मूल्यांकन, उसकी क्या आउटकम है, उसने स्कूल में पढ़ाई की तो क्या सीखा, ये कुछ नियम इसमें सेट किए जाते हैं, उन पर देखा जाता है, स्टूडेंट्स की आउटकम देखी जाती है। और ये डिफरेंट स्टेट गवर्नमेंट्स नॉर्म तैयार करती हैं, उनको ही फॉलो करना पड़ता है इसमें। और इसमें देखो जो गाइड स्टैंडर्डाइज टेस्टिंग रहती है उसको मॉनिटर किया जाता है, इसमें किया जाएगा मतलब आगे। और स्टेट लेवल पे, नेशनल लेवल पे क्या लर्निंग आउटकम है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से, ये इसमें मॉनिटर किया जाएगा। तो यही था इस STARS Project के बारे में।